आप ये जो केंद्र चला रही हैं उसके पहले आप अपने बारे में भी कुछ बताईए और फिर क्योंकि आपका बड़ा यूनिक नंबर है दसजार बाँ तो इसलिए मैं जानना चाहूंगा कि जितने जिन से चला रही है आपका अनुभव क्या है मैं जारगर्ण के रांगर जिले से हूँ और मुझे यहां जनोशदी को चलाने का बहुत बड़ी जिम्मदारी स्वापी जारी है जिसके लिए मैं जुरी तरह से तयार और मैं खुद को बहुत स्वागे साली समझती हूँ कि मुझे यह अफसर प्रदान के अनुद्ध मैं जन्ता को पचास से नब्वे प्रदिशन तक ही लगाई हूँ का मित्रन करने का अफसर मिलेगा जो जनोशदी परियोजना भार्टे जनोशदी परियोजना के अंतरगत आएगा शुरुची जी पहले तो आपको बहुत बात बढ़ाई कि आपने आज देश के दस हजारवे जनोशदी केंद्र की शुरुआत है आपके साथ हो रही है और ये भी बाबाधाम में हुआ है ये बताईए कि जनोशदी केंद्र खोलने का विचार आपको आया कैसे अब लोग देखते हैं आए जबी भी हम जन्दा को दवाई डिस्पेंस करते हैं जैसे मैं पहले भी असिस्टेंट पार्मासुच की तरह कांग पर जुटी हूँ तो हमारे गां मंधिरों बर के लोग और गईबी रेखा के लोग बहुत जादा है जिने बहुत से ऐसे लोग है जो सही उक्चार की अभाव के कारण अच्छुटे रह जाते हैं कि उनको इलाज समी बाता है सर्कारियास का तालों में बड़को पहंगी दवाईयों को खरीद नहीं पाते हैं जिसकी वज़ा से हैं जब जो जुड़ते हैं तो जहां जो दवाई मार्टी में सो रुपे म मिल जाती है तो इसे उन्हें बहुत जादा लाव मिलता है और जो करी के लोग दवाईयों के अपना इलाज नहीं करवा पा रहे थे वह अब करवा पा रहे हैं अच्छा देवगड़ और देवगड़ के आसपास के लोगों को पता है कि रूची दीदी आपकी इतनी बड़ सेवा कर रहे हैं और मोदी जी के जो सपना है उसको पूरा करने का काम रूची जी कर रहे हैं सस्ते में दवाईयां लोगों को पता है क्या कित्नी हम ह को सब्सक्राइब जरूचिए कि परियोजणा को इतना बढ़ावा देशकों उतना पढ़ावा देती हूं और साथ-साथ निविजमत्या से मस्यूड सकती हूं उनको जरूर से जरूर सताने की कोशिश कर थी हूँ अच्छा आप क्या वहाँ जिसने कभी आपकी दवाई का आपके जनावसरी केंदर का लाब लिया है ऐसे कोई है वहाँ जिन से मैं बात कर सकता हूं जी सर नमस्कार क्या सुम नाम है मेरा नाम सोगा चांग मिस्टरा जी है हाँ मिस्टरा जी बताइए मैं पाबा नाम तेवभर मंदिर के पास रहता हूं मैं जनवसरी का तो साल से यहां सोग खुला है तक से ही मैं जनवसरी का तवाई यूज़ करना जी सब्सक्राइए पहले कितना खर्चा होता था अभी कितना खर्चा होता है अब पहले सर बारव के रह जार उपकर खर्च हो जाता है आप जो है सो तीन हजार से साड़ी तीन हज़ा एक हमारे साथ दवाई आपका पैसा बचत हुआ है तो क्या यह बात आपने और लोगों की भी होता ही क्या तीस्टे कितना राभ होता है और आपको दवाई अच्छी मिली बिमारी में भी सावस विदा हुई तो यह सिवा का काम और उसकी किया अपने जितने भी हमारे सदसवन भी हैं, जितने भी मीत्र बुदूंग हैं, जितने भी और हमसे जुड़े हुए आदमी हैं, सबों को हमने इस वाद की जानकारी दियें, और साथ में भी ले जा करके लबाई परिलबाया है आप करते क्या है सोना जी? अच्छा, आपके दुकान पर आप बौड लगा सकते हैं, कि मेरा ही अनुभव रहा है, आप से भी मेरी प्रांथना है, कि आप जन अवसर जी केंद्र में दबाई लीजिए, ऐसा बौड लगा सकते हैं, जितने लगा सकते हैं, और आप लोगों पकोड़े खिलाते हो, जितने तो लोग पकोड़े खाकर के बिमार होते हैं, कि तब ये ठीक होती हैं? लवी सर्थ, मैं उत्वार कोड़े खाकर कोड़े होते हैं, जितने लोगों को खबर पहुचेगी, अच्छी दवाई और सस्ती दवाई, ये बहुत बड़ी सेवा है, तो आप एक काम सेवा का तो है हैं, लेकिन लोगों तक पहुचाना ये भी बड़ी सेवा है.